पांस थरकु फिदिम बाट इस्तानी बास सिंदा संग अठार लाख रुपयार सुनचादी साइत का जिन्सी सामागरी साइत ठगेर फरार भाय का बाउदगुरुको बेस्थारी बेक्तिलाई प्ररिली पक्राव गरेको छा। जेट सत्र गति फिदिम बाजार इस्तित सगुन होटल बाट अठार तोला सुन्र पांस लाख नगद्र जिन्सी सामागरी ठगेर हिडेका तेंजिंग गिसिंग भुटियालाई बहतु 22 गति तनहुको डुम्रे बाट पक्राव गरियेको हो। थरका प्रारी नाइबो परिछेक क्रिष्ण प्रसात कोर्यलाली जानकारी दिन भायो। प्रारी का अनुस्तार भारत का बिविन न इस्तान मा बाउद शिक्षा लियेका उनी 10 बर्षे येता नेपालाउन जान थाले का थी। यसागी उनली कार्फंडो को कलंकी नुआ कोट सिंदुपाल्चो को हेलांबुरा उदैपूर को गाईगार का बिपिन बैक्तिहरु बाट यसरी ने ठगी गरिशाके को प्रारी को प्रारमिक अनुस्तान बाट खुले को छा। तिन बर्ष पहिली सिंदुपाल्चो क जिला अदलत ली ठगी मुद्धामा तिन बर्ष कईज सजाय सुनाये पाछी, 2072 साल वैशाक बार गातिको महा भोकमप सम्म सिंदुपाल्चो कारागार माई थिये। भुकमपली कारगार भतकाय पछी अन्ने कई दिशांगे भागे काउने भारत बसेर छमएन अगाडी नेपाल फरके को प्ररिलेजन आएको शां। भुटियाले उधेपूर को गाइकार इस्तित बुर्की का दुईवटा घर भाट पांच मैना अगे करीब 15 लाख रूपेया ठगी करीको अनुसनार का क्रमा लामा स्वेमले बयान भाट स्विकारे का सन। उपांपले सिंदु पाल चको कारागार भट कियो देर है कईति एरू भागे त्या बड़ा वागे मद्य को उड़ा आपनी उनुसन थे। उँआ सम्जा काटि दाको मांचे उ जेल भध कारागार भट किये पची उँँए भागेरा इंडिया जानु ओ पाश्थार मा पनी उनली इस्तानिय बाटा ठगी गरेरा व्यपता भई पाशी इस्तानिय ली अठारा गती प्रारी लाई जायरी दिये का थी प्रारी प्रमो कोईरेला का अनुसार फिदिम बाटा हिरी पची जापा को बेता मोड हो दे उनी पोखरा पुगे का थी 21 कती समा लेकसाइट को एउटा होटाल मा बसे रा डांस बार मा मनो नंजन मा समेत उनी तलीन देखे का थी बुटिया पोखरा पची 22 कते तनाव को फिदिम बाटा ठगे को सुन बेस्ति गदा पक्राव परेका हुन उनलाई पिछा गर्नी क्रम मा पोखरा को डांस बार मा मोनोर्जन गरी राइका बखत खेची को भीडियो पनी पत्रकार समेलान मा फ्रारीली सर्वजनी गरी को सुन भुटियाला आईतवार नै जिला अदलत पांस थर मा पेस करी अनुस्वन्दान क लागी म्यात थपेकु पांस थर प्रारीली जनाएको सम उनी बिरुद्ध ठगी मुद्धा चलाएकु प्रारी दाविशा सगरमाथा टेलिविशन का लागी पांस थर वात लक्षमी गौतम को रिपोर्ट